नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे जो आपके पास परफेक्ट रिवीजन बुक है CA Inter की, उसको किस तरीके से यूज़ करना है ताकि आप उसका मैक्सिमम बेनिफिट जो है वो उठा पाएँ। देखिए, उसको आपको सिर्फ और सिर्फ रीड करना है, कुछ भी याद करने की कोशिश नहीं करनी है। इस बुक को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि अगर आप बुक की आठ से दस रीडिंग कर लेंगे ना तो ऑटोमेटिकली कंटेंट आपको दिमाग में जाके बैठ जाएगा। डेली दो सब्जेक्ट आपने पढ़ने हैं। अगर आप ग्रुप वन दे रहे हैं तो एक दिन अकाउंट्स लॉ पढ़िए, अगले दिन टैक्स और कॉस्ट पढ़िए। अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हैं, ग्रुप टू दे रहे हैं, तो एक दिन एडवांस अकाउंट्स EISSM, अगले दिन ऑडिट प्लस FM इको। मतलब अगर आप बोथ ग्रुप दे रहे हैं तो डेली के चार सब्जेक्ट्स, और अगर आप सिंगल ग्रुप दे रहे हैं तो डेली के दो सब्जेक्ट। लेकिन आपका पैटर्न जो है वो इस तरीके से होना चाहिए और सिर्फ रीड करना है। आप देखेंगे पंद्रह दिन के अंदर ही, पंद्रह दिन के अंदर कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली बैठना शुरू हो जाएंगे। और बार बार कह रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ रीड करना है, याद करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप इन तीन में से किसी एक सब्जेक्ट के अंदर वीक है, चाहे वो टैक्स है, चाहे EISSM है या ऑडिट है, और जनरली 90% स्टूडेंट जो है इस कैटेगरी के अंदर आ जाते हैं कि तीनों में से कोई ना कोई एक सब्जेक्ट आपका ज़रूर होता है जो वीक होता है। तो उस केस में आप क्या करिए कि जैसे टैक्स अगर आपका वीक है तो एक दिन इनकम टैक्स पढ़िए, अगले दिन जीएसटी, एक दिन इनकम टैक्स, अगले दिन जीएसटी, एक दिन इनकम टैक्स, अगले दिन जीएसटी। आप देखेंगे 10 से 12 दिन के अंदर ही इनकम टैक्स और जीएसटी के अंदर आपकी इतनी अच्छी ग्रिप आ जाएगी, आप कहेंगे अरे वाह, ये वो पेपर है जो मुश्किल मुश्किल लगता था, ये तो मुझे सबसे आसान लगने लग गया। EISSM में इशू है, एक दिन EIS, अगले दिन SM, अगले दिन EIS, फिर SM, फिर EIS, फिर SM, इस तरीके से पढ़िए। 10 से 12 दिन में कॉन्फिडेंस आना शुरू हो जाएगा। ऑडिट में लैक करें, ऑडिट डेली पढ़िए। तो अगर इन तीन पेपर में से कुछ लैक हो रहा है तो उसकी स्ट्रैटेजी ये होनी चाहिए। अदरवाइज अगर ये तीन पेपर नहीं है, इन जनरल आप उसको यूज़ कर रहे हैं, सारे सब्जेक्ट्स इक्वली हैं आपके, तो फिर आपकी स्ट्रैटेजी ये होनी चाहिए। सर मेरे ये तो वीक हैं, इसमें से हैं, ये मेरे तीनों ही वीक हैं, उसके साथ मेरे को दूसरे सब्जेक्ट भी करने हैं, तो मैं क्या करूं? तो देखो ये तो रखो ही रखो, उसके अलावा आप कोशिश करो कि फिर रोज़ जो एक सब्जेक्ट है दूसरा है, जैसे आज आपने इनकम टैक्स उठा लिया, इनकम टैक्स अच्छे से कर लिया, EIS कर लिया, ऑडिट कर लिया, ठीक है, आज आपने ये कर लिया, तो इसके अलावा कोई एक एडवांस अकाउंट जो है वो आपने रीड कर लिया, अगले दिन फिर आपने जीएसटी कर लिया, SM कर लिया, ऑडिट कर लिया, फिर आपने एक दूसरा सब्जेक्ट उठा लिया, जैसे कॉस्टिंग उठा लिया, तो फिर आप इस तरीके से इसको कर सकते हैं। लेकिन ले दे के क्रक्स ये है कि रीड करना है। ऑन एन एवरेज एक ग्रुप के लिए रोज दो घंटे परफेक्ट रिवीजन बुक को देने हैं, बोथ ग्रुप है तो रोज चार घंटे देने हैं, और रीडिंग पे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना है। 10 से 12 दिन के अंदर रिजल्ट्स जो हैं आपको रिफ्लेक्ट होने शुरू हो जाएंगे and you will feel good कि येस, इस बुक का जो पर्पस था वो रियली जो है मेरे लिए कंप्लीट हो पाया। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय श्री श्याम।